अमेरिका के राष्ट्रपती डॉनल्ड ट्रम्प ने आखिरकार ये खुलासा किया है कि बिजी कारेक्रम और उनके बारे में फर्जी खबरों से खुद का बचाव करने की जरूरत के कारण कभी-कभी वो बिस्तर पर लेटने के बावजूद ट्वीट कर देते हैं ट्रम्प ने दावोस में विश्व आर्थिक मंच के दोरान ब्रिटेन के ITV से कहा कि वो आमतोर पर दिन में सरकार का कामकाज संभालने से पहले नाश्ता या लंच के समय ट्वीट करते हैं लगभग दो दशकों में दावोस में W.E.F. की बैठक में भाग लेने वाले पहले अमेरिकी राष्टपती ट्रम्प ने सोचल मीडिया एप के इस्तिमाल पर कहा मैं इसे संचार का एक आधुनिक दिन कहता हूँ ट्रम्प ने रविवार को प्रसारित एक इंटरव्यू में कहा यदी मैं ऐसा नहीं कर पाता तो मैं अपने आपको बचाने में सक्षम नहीं हो पाता उन्होंने कहा शायद मैं बिस्तर पर शायद कभी-कभी नाश्ते और लंच पर ट्वीट करता हूँ उन्होंने ये भी बताया कि केवल वो ही अपने ट्विटर अकाउंट से पोस्ट करने वाले नहीं हैं ट्रंप ने कहा सामान ने तहा सुबह के दौरान मैं ऐसा करता हूँ इसके बाद दिन में मैं व्यस्त रहता हूँ मैं कभी-कभी अपने लोगों को कुछ चीजें लिखवा देता हूँ तेश और विदेश की हर तरह की न्यूज को हिंदी में सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल लोकमत न्यूज हिंदी को सब्सक्राइब करना ना भूले